नमस्कार, Applied vastu में आप सभी का स्वागत है। मैं सौविक दास, मैं एक वास्तु कंसल्टेंट और सिविल इंजीनियर हूँ। आज मैं कहने जा रहा हूँ वास्तु में जो पंच तत्व या फिर Five Element होता है वो क्या है। वास्तु में पंच तत्व या फिर Five Element है, क्या क्या है? एक है जल तत्व, एक है वायु तत्व, एक है अग्नि तत्व, एक है पृथ्वी तत्व और एक है आकाश तत्व। पंच तत्व में या फिर Five Element में तीन चीज़ें, एक है साइकिल ऑफ क्रिएशन, एक है साइकिल ऑफ डिस्ट्रक्शन और एक है साइकिल ऑफ कंट्रोल। उत्तर दिशा में water element या फिर जल तत्व होता है, पूर्व दिशा में वायु तत्व या फिर Wood Element होता है, आग्नेय कोण में अग्नि तत्व या फिर Fire element होता है, नैऋत्य कोण में या फिर साउथ वेस्ट में पृथ्वी तत्व या फिर Earth Element होता है और पश्चिम दिशा में metal element या फिर आकाश तत्व होता है। तो साइकिल ऑफ क्रिएशन क्या है? Five element में एक एलिमेंट दूसरा एलिमेंट को क्रिएट करता है। पानी पेड़ में डालेंगे तो प्लांट की ग्रोथ होगी, मतलब water element क्रिएट करता है एयर या फिर Wood Element को। लकड़ी से फायर क्रिएट होती है, तो लकड़ी मतलब Wood Element, तो Wood Element क्रिएट करता है Fire element को और फायर से क्रिएट होता है राख का, राख मतलब Earth Element, तो Fire element क्रिएट करता है Earth Element को और मिनरल और metal अर्थ से निकालते हैं, मतलब Earth Element क्रिएट करता है metal element को या फिर Space element को। स्पेस से या फिर आकाश से, बादलों से बरसात होती है और बरसात मतलब पानी। तो Space element या फिर आकाश तत्व क्रिएट करता है water element को। तो ये था साइकिल ऑफ क्रिएशन। अगर इनमें से कोई एक एलिमेंट आपका मकान या फिर आपका flat में इम्बैलेंस हो तो उसका दुष्परिणाम आपको मिलेगा। इम्बैलेंस मतलब मानिए जो कोई जो एलिमेंट वहाँ पर जो उस एलिमेंट का जो जोन है उस जोन का एनर्जी कम है या फिर ज़्यादा है तो उस एलिमेंट इम्बैलेंस है, तो इम्बैलेंस से उसका दुष्परिणाम आपको मिलेगा। अब मैं साइकिल ऑफ जो डिस्ट्रक्शन है, मतलब एक एलिमेंट एक दूसरा एलिमेंट को डिस्ट्रॉय कर देता है, तो पहले मिट्टी पानी को सोख लेती है, मतलब मिट्टी मतलब Earth element, Earth element destroy कर देता है water element को।
पेड़ को कुल्हाड़ी से काटा जाता है और कुल्हाड़ी लोहे से बनती है, जो एक metal का है। तो metal element डिस्ट्रॉय कर देता है एयर या फिर wood element को। पानी से आग बुझाता है, मतलब water element डिस्ट्रॉय कर देता है Fire element को। जमीन में पेड़ जमीन को फाड़ के निकलते हैं। पेड़ मतलब यार या फिर wood element, तो wood element डिस्ट्रॉय कर देता है Earth Element को और आग पिघलती है metal को, अर्थात Fire element डिस्ट्रॉय कर देता है metal element को। इस five element का एक एक कलर है, एक एक शेप है। तो कलर क्या क्या है? Water element का कलर ब्लू है, एयर या फिर wood element का कलर ग्रीन है, Fire element का कलर रेड, पिंक, ऑरेंज है या फिर वायलेट है, Earth Element का कलर येलो है और जो metal या फिर आकाश तत्व का जो कलर है वो व्हाइट है। Earth element water element को डिस्ट्रॉय कर देता है। तो water element कौन सा दिशा में रहता है? उत्तर दिशा में रहता है। तो उत्तर दिशा में आप येलो कलर मत कीजिए। इसी तरह आप पूर्व दिशा में व्हाइट कलर मत कीजिए, क्योंकि व्हाइट कलर रिप्रेजेंट करता है metal element को और metal element डिस्ट्रॉय कर देता है Air element या फिर wood element को। इसी तरह water element डिस्ट्रॉय कर देता है Fire element को, तो ब्लू कलर अग्नेय कोण में मत कीजिए। और Fire element डिस्ट्रॉय कर देता है metal element को, तो red, pink, orange, violet colour मत कीजिए पश्चिम दिशा में। और Air element डिस्ट्रॉय कर देता है Earth Element को, Earth Element रहता है नैऋत्य कोण में, तो नैऋत्य कोण में ग्रीन कलर मत कीजिए। मैं और एक बात कहना चाहता हूँ कि बहुत लोग ये सोचते हैं कि water element नॉर्थ में है, water element का कलर ब्लू है तो नॉर्थ में ब्लू कलर करना चाहिए, ईस्ट में ग्रीन कलर करना चाहिए क्योंकि ईस्ट में एयर या फिर wood element होता है। तो ऐसे कलर करने से आपका मकान का या फिर आपका flat का उसका वास्तु दोष हो जाता है। कैसे हो जाता है? तो कलर का जो कॉन्सेप्ट वो पूरा डिपेंड करता है। ये जो Applied vastu का जो 16 जोन का जो एनालिसिस, जो क्षेत्रफल का जो एनालिसिस है, आप लोग देख पा रहे हैं स्क्रीन में कि ये एनालिसिस करना पड़ता है कि वास्तु में जो 16 जो जोन है उस जोन का जो क्षेत्रफल है उस क्षेत्रफल को निकालना पड़ेगा आपको और उस डेटा से आपको कलर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि साउथ जोन बहुत ज़्यादा है। सिर्फ मैं एग्जाम्पल के लिए मैं बोल रहा हूँ, साउथ जोन बहुत ज़्यादा है। अगर मानिए साउथ जोन में है Fire element, अगर साउथ जोन में आपने रेड कलर कर दिया इस मकान में, अगर साउथ जोन में आपने रेड कलर कर दिया तो ये जो साउथ का एनर्जी ऑलरेडी ज़्यादा है तो और भी ज़्यादा हो जाएगा। ये जो 16 जोन, यहाँ पर आप लोग तीन रेखा देख पा रहे हो कि एक है अपर बैलेंस लाइन, एक है लाइन ऑफ बैलेंस और एक है lower balance line. Lower lower balance line से जो नीचे है उसका स्ट्रेंथ कम है, उसका एरिया कम, उसका स्ट्रेंथ कम है, उसको स्ट्रेंथ देना पड़ेगा कलर से। अपर बैलेंस लाइन से जो ज़्यादा है उसका स्ट्रेंथ ज़्यादा है, उसका स्ट्रेंथ कम करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि नॉर्थ में water element है ब्लू कलर कर दिया, साउथ में Fire element है रेड कलर कर दिया, ऐसा नहीं है। आपको आपका मकान या फिर आपका फ्लैट का ये जो Applied vastu का 16 जो जोन का क्षेत्रफल से जो एनर्जी चार्ट है उसको आपको निकालना पड़ेगा। उस डेटा से आपको पता चलेगा कि कौन सा जोन में या पर कौन सा या फिर कौन सा दिशा में क्या कलर होना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।